Hello friends, welcome back to my channel Pratibha Bagiya. और देखिए आज बंदरों ने क्या आतंक मचा करके रखा है। जो बैंगन बहुत अच्छे अच्छे लगे हुए थे, ये देखिए बैंगन पूरा सुबह सुबह ही बंदर आए हैं और पूरा बैंगन खा करके गए हैं। यहाँ भी देखिए गिराया है, यहाँ भी काट काट के सारा गिरा दिया है। और देखिए ये पौधे में इस तरह से सारा नोच घसोट के खाए हैं। इसीलिए मैं छोटे छोटे ही जब बैंगन रहते हैं तभी तोड़ लेती हूँ। यहाँ देखिए ये बिल्कुल सुबह सुबह ही खा करके गए हैं। और अभी मैं देख रही हूँ कि किसी की पानी की टंकी पर ये देखिए बैठा हुआ है, यहाँ पर ये देखिए बैठा हुआ है। ये जब गार्डन में आ जाएगा तो फिर कुछ नहीं बचता है गार्डन में। और देखिए मस्त होकर टंकी पर बैठा हुआ है। किसी भी पल अगर यहाँ आएगा तो ये लंगूर है, काले मुंह वाला बंदर है, बहुत ज़्यादा तहस नहस करता है। तो मैंने बहुत सारी सब्जियां हार्वेस्ट कर ली हैं जो भी बची हैं, और अभी कर भी रही हूँ। देखिए टंकी पर से उतर गया है, कहाँ गया मैं देख भी नहीं पाई। तो जो बचा कुचा है वो सब्जी मैं तोड़ ले रही हूँ और देखते हैं क्या क्या मिल जाता है। और मैंने बहुत सारी तोड़ के भी रखी हैं। अभी सुबह ही मैं पहले जब आई हूँ, बंदर आया हुआ था, तो मैंने जो भी सब्जियां देखी जल्दी जल्दी तुरई वगैरह तोड़ ली है, क्योंकि तुरई बहुत जल्दी देख लेते हैं सब। और जो भी सब्जी मिल जा रही है, देखिए करेला तो नहीं छुआ है, लेकिन अगर देख लेगा तो वो भी छोड़ेगा नहीं। तो जो सब्जी मिल जा रही है पहले उसको हम तोड़ेंगे, जो कुछ भी मिल जाए। यहाँ भी देखिए इस पौधे से बैंगन खा करके गिराया है यहाँ पे। ये सब कुछ अब गार्डन वेस्ट में ही जाएगा। ये देखिए जो भी यहाँ पे मिल रहा है मैं तोड़ ले रही हूँ। और अभी और ऊपर जाना पड़ेगा अंदर, वहाँ पे लगा हुआ है देखिए। ये देखिए एक करेला तोड़ लिया, ये अभी और बड़ा होगा, अच्छी ग्रोथ है इसकी, तो मैं नहीं तोड़ूंगी इसको, ये भी नहीं तोड़ूंगी। तो कुछ छोड़ भी दे रही हूँ जो लग रहा है कि अभी बढ़ जाएगा, बड़ा होगा फ्रूट। ये देखिए एक ये मिला है, इसका भी साइज काफ़ी अच्छा है। अभी देखिए इतने तोड़े हैं मैंने, और अभी यहाँ पर देखिए लगे हुए हैं बहुत सारे। और ग्वार फली भी अब देखिए फिर से हार्वेस्ट करने के लिए तैयार हो रही है।
ये देखिए, ये गुड़हल आज खिला हुआ है। गुड़हल किसी दिन दो, किसी दिन तीन जैसे कलियाँ रहती हैं। कल तीन से चार पिंक वाला गुड़हल खिलेगा। तीन चार गुड़हल खिलेंगे पिंक वाले। और यहाँ पर भी देखिए करेला लगा हुआ है, ये लंबे वाले हैं। तो एक ही पैकेट से मैंने बीज लगाए थे तो कुछ लंबे निकले हैं, कुछ गोल निकले हैं। ये देखिए, ये तोड़ लिया है और अंदर मुझे वहीं दिख रहा है जहाँ से मैं आई हूँ, वहाँ पे लंबे लंबे दिख रहे हैं। चलिए मैं तोड़ती हूँ। ये देखिए, ये पौधा बिल्कुल पानी से सब झुक गया है और इसमें यहाँ देखिए दो करेले इतने लंबे लंबे से लटके हुए हैं। और ये सारी सब्जियां मैंने केवल टोटली किचन वेस्ट और गार्डन वेस्ट से ही तैयार की हैं। टोटली ऑर्गेनिक सब्जियां हैं, केवल किचन वेस्ट का कमाल है। देखिए, अब इसको तोड़ लेते हैं। देखिए, करेले अच्छे मिल गए हैं। और कोई कोई फ्रूट जो गोल वाला है वो ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, लेकिन फिर भी इनका साइज़ तो थोड़ा ठीक आया है। और ये देखिए, ये खीरे की बेल में एक खीरा लग गया है और एक देखिए, एक फ्रूट यहाँ भी लगा था लेकिन ये सूख गया है, न जाने क्यों। और फ्लावरिंग बहुत सारी हुई है, तो अब धीरे धीरे फ्रूट बनेंगे। जो ये वाला फ्रूट कर, खीरे का दिखाया मैंने, ये पहला फ्रूट है इस पौधे का। और यहाँ देखिए, ये थर्माकोल बॉक्स में मैंने अदरक लगाई है और अब देखिए बारिश हो रही है तो धीरे धीरे अदरक दिखने लगी है, तो इसमें मैं फिर से मिट्टी चढ़ा दूंगी। एक करेला यहाँ भी तोड़ रही हूँ और यहाँ पे देखिए दो करेले ये छोटे छोटे लगे हुए हैं, यहाँ पे भी लगे हुए हैं छोटे से। तो यहाँ पे कई सारे करेले लगे हैं, तो एक ही साथ मुझे कई सारे हार्वेस्ट करने को मिलेंगे। ये देखिए यहाँ गुच्छे वाला गुड़हल, इतनी सारी इसमें कलियाँ लगी हुई हैं और रोज़ खिल रही हैं। एक यहाँ पर देखिए कितना सुंदर सा गुड़हल खिला हुआ है गुच्छे वाला। और इसको छः इंच की छोटी सी कटिंग से मैंने तैयार किया है। ये पौधा बहुत ही अच्छा वेस्ट बाल्टी में लगाया है। एक ये देखिए गुलाब खिला है। ये देखिए जाली पर भी ये जो बोरी में करेले के पौधे लगाए मैंने, उसमें भी अब करेले लगने लगे हैं। और दो करेले देखिए तोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हैं और छोटे-छोटे करेले लगे भी हैं। देखिए फिर से जाली के अंदर लटक रहे हैं और फ्रूटिंग बहुत सारी है।
एक बैगन और मिल गया है। अभी मैं और सारे फ्रूट दिखाऊँगी जो मैंने तोड़ के रखे हैं, जो सब्ज़ियाँ मैं सुबह जल्दी जल्दी तोड़ी हूँ। ये देखिए एक तोरी यहाँ पे है लटकी हुई, इसको भी तोड़ लेते हैं। एक और दिख रही है। और सुबह मैं गार्डन में आई हूँ, जब बंदर आए हुए थे तो जल्दी जल्दी जो भी सब्ज़ी दिखी मैं तोड़ ली थी। तो देखिए दो तोरी अभी छूट गई थी, मैंने जो अभी तोड़ी है एक घंटे पहले उस, और देखिए इतना ये भी मिल गया है। और ये देखिए ये गेंदे का पौधा कितना घना इसी झोले में अपने आप जर्मिनेट हो गया था। और देखिए कितना बुशी प्लांट है और इसमें बर्ड्स भी आ रही हैं। और देखिए कितना सुंदर फ्लावर खिलने वाला है इसमें, बिल्कुल बहुत ही सुंदर। और इसमें से कटिंग मैंने बहुत सारी लगाई हैं। और इस तरह से हार्वेस्टिंग मुझे हर तीसरे दिन चौथे दिन मिल जाती है। और देखिए जो भी सब्जियां तैयार थी सारी मैंने तोड़ ली हैं। कुछ बंदरों की नज़र से बची हुई थी तो मैंने बस इनको जल्दी जल्दी तोड़ा है। और अब इतनी सारी Harwesting.
तो बंदरों की वजह से बहुत सारा नुकसान भी झेलना पड़ता है, लेकिन फिर भी हम अपना काम करते रहेंगे और गार्डनिंग से कुछ न कुछ सीखते रहेंगे और सुकून लेते रहेंगे।
तो अगर आप भी इस तरह से सब्जियां लगाना चाहते हैं तो लीफी वेजिटेबल से शुरुआत करें। सर्दियों का मौसम आ रहा है, बहुत अच्छी सब्जियां तैयार हो जाएंगी।
वीडियो अगर ज़रा भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। जो भी क्वेरीज हों वो आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी और वीडियो में। Bye bye, thank you.